Hello everyone, welcome to Mission for Perfect Study channel. मैं अंकित पांडे और इस वीडियो में हम कंप्लीट डिस्कशन करेंगे DSSSB patwari recruitment 2021 के बारे में। यहाँ पर हम जानेंगे नंबर ऑफ पोस्ट्स के बारे में, एसेंशियल क्वालिफिकेशन क्या है, एज लिमिट क्या है इन पदों के लिए, पे स्केल, सिलेबस क्या है, इसके अलावा एग्जाम पैटर्न कैसा रहता है और सिलेक्शन प्रोसेस। इन सभी इंपॉर्टेंट पॉइंट्स पर हम इस वीडियो में डिस्कस करने वाले हैं। तो आप वीडियो के अंत तक बने रहें ताकि जो भी आपको बातें बताई जाएं वो आपको बिल्कुल क्लियर हो सके। और अगर आपको ये वीडियो पसंद आए तो आप इसे लाइक करें और अपने दोस्तों में भी इसे ज़रूर शेयर करें। इसके अलावा अगर आपने अभी तक हमारे channel Mission for Perfect Study को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ आप इसे सब्सक्राइब कर लें ताकि जो भी लेटेस्ट अपडेट हो DSSSB से रिलेटेड उसकी नोटिफिकेशन आपको मिलती रहे। तो ये देखिए वैकेंसी नोटिस है और दो डेट्स आपको ध्यान रखना है। ओपनिंग डेट ऑफ एप्लीकेशन 25/5/2021 और क्लोजिंग डेट ऑफ एप्लीकेशन जो लास्ट डेट है एप्लीकेशन की वो 24/6/2021 है। यहाँ पर देखें पटवारी जिसका कि पोस्ट कोड है 48/21, जो टोटल पोस्ट आई है 10, इसमें EWS का एक पोस्ट है, UR के लिए 6, OBC के लिए 2 और SC के लिए 1। एसेंशियल क्वालिफिकेशन की बात करें तो अगर आप सिंपल ग्रेजुएट हैं तो भी आप इस पोस्ट के लिए एलिजिबल हैं और आप फॉर्म अप्लाई कर सकते हैं। ठीक है, पे स्केल देखें तो ग्रेड पे 2000 है, ग्रुप सी की ये पोस्ट है। और अगर आप यूआर कैटेगरी में हैं, अनरिजर्व कैटेगरी में, तो आपकी जो एज है वो 21 से लेकर 27 के बीच में होनी चाहिए। और अगर आप कैटेगरी में है किसी तो वो जो है अलग-अलग क्राइटेरिया है, कितना आपको छूट मिलता है उसकी चर्चा हम आगे करेंगे। और अगर आप कॉन्ट्रैक्चुअल एम्प्लॉई हैं इस डिपार्टमेंट में तो भी आपको जो है एक बार मैक्सिमम 5 साल की छूट मिलेगी। वो डिपेंड करेगा कि आप कितने साल जो है इस डिपार्टमेंट में आपने काम किया है। यहाँ पर देखें जो एज रिलैक्सेशन है कैटेगरीज वाइज, तो एस सी एस टी के जो हैं उनके लिए 5 साल हैं, ओबीसी के लिए 3 साल, पीडब्ल्यूडी के लिए 10 साल, पीडब्ल्यूडी और अगर कोई पीडब्ल्यूडी और एस सी एस टी है तो उसके लिए 15 साल, और पीडब्ल्यूडी का कोई जो है ओबीसी का है तो उसके लिए 13 साल की छूट मिलेगी। बात करें एग्ज़ाम पैटर्न की तो ये जो एग्ज़ाम है वन टीयर एग्ज़ाम होगा, एक पेपर होगा और 200 क्वेश्चन पूछे जाएंगे, 200 नंबर के, प्रत्येक क्वेश्चन एक नंबर का होगा। और जैसा कि आप जानते हैं कि DSSSB में माइनस मार्किंग होती है 1/4, वो रहेगा ही। और जो पेपर होगा वो दो सेक्शंस में डिवाइड होंगे, ए और बी। जो सेक्शन ए होगा वो 5 पार्ट में डिवाइड होगा, जिसमें पहला पोर्शन होगा आपका general awareness, second general intelligence and reasoning ability, तीसरा है आपका अर्थमेटिकल एंड न्यूमेरिकल एबिलिटी, फोर्थ आपका हिंदी लैंग्वेज एंड कंप्रीहेंशन और पांचवा इंग्लिश लैंग्वेज एंड कंप्रीहेंशन। प्रत्येक जो पार्ट है उसमें 20 क्वेश्चन पूछे जाएंगे 20 नंबर के, यानी टोटल आपके 100 मार्क्स का ये सेक्शन ए होगा और बी सेक्शन ये भी जो है 100 मार्क्स का होगा। इसमें जो है पोस्ट स्पेसिफिक क्वेश्चन पूछे जाते हैं। मैं आपको बता दूं कि इससे पहले थर्टीन ऑब्लिक सेवेंटीन जो कि पटवारी की पोस्ट आई थी और जिसका कि एग्ज़ाम 2019 में कंडक्ट कराया गया था, उसमें पोस्ट स्पेसिफिक में जो है मैथ्स पूछा गया था, इसके अलावा कंप्यूटर से रिलेटेड रिलेटेड क्वेश्चंस पूछे गए थे और रीजनिंग पूछी गई थी जो है बैंकिंग लेवल की, ठीक है। और जो कंप्यूटर के क्वेश्चन आए थे वो भी काफ़ी जो है अच्छे लेवल के थे और जो मैथ्स के क्वेश्चन पूछे गए थे वो इलेवेंथ ट्वेल्थ के जो मैथ है उससे जो है पूछे गए थे। उसमें प्रोबेबिलिटी का क्वेश्चन था, इंटीग्रेशन का था, डिफरेंशियल इक्वेशन से रिलेटेड क्वेश्चन थे, थ्री डी से रिलेटेड क्वेश्चन थे, ठीक है। तो यहाँ से क्वेश्चन पूछे गए थे। तो आपको बहुत ही अच्छे से तैयारी करना होगा। और मैं आपको बता दूं कि आपका जो सेक्शन ए है, जब आप पेपर देने जाएं तो जो आपका सेक्शन ए है इसमें अच्छा स्कोर करने का प्रयास करें, क्योंकि जो आपका सेक्शन बी है पोस्ट स्पेसिफिक, इसमें जो क्वेश्चन पूछे गए थे तो जो दे के आए थे उन्होंने बताया काफ़ी कठिन क्वेश्चन यहाँ पर पूछा गया था। तो आपको सेक्शन ए में ज़्यादा अच्छा स्कोर करना है ताकि जो है अगर आपका सेक्शन बी में कम स्कोर भी हो तब भी आपका सिलेक्शन हो सके। और इसी का एग्ज़ाम के बाद जो मेरिट बनती है, जितने पोस्ट हैं उसी के अकॉर्डिंग मेरिट बनाई जाती है और उसी पे आपका सिलेक्शन होता है। तो ये कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट्स थे जो कि हमने डिस्कस किया DSSSB patwari recruitment 2021 से रिलेटेड। I hope आपको ये वीडियो पसंद आई होगी। मिलते हैं अगले कुछ नए टॉपिक के साथ, तब तक के लिए thank you, have a great day.